Hlw friends, आज हम बात करेंगे class 12 chemistry ka chapter 1 विलयन solution, जिस पे देखेंगे द्रव्यमान आयतन प्रतिशत के बारे में। ठीक है, विद न्यूमेरिकल बहुत ही आसानी से इसे समझने वाले, तो यार प्लीज़ video को लास्ट तक देखना। तो चलो देखते हैं द्रव्यमान आयतन प्रतिशत क्या होता है। ठीक है, तो देखो द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कह रहा विलयन के 100 मिलीलीटर में घुले विलेय के ग्रामों की संख्या को विलयन का द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कहते हैं और इसे W by we percent से प्रदर्शित करते हैं। क्या कहा गया, विलयन के 100 मिलीलीटर, मतलब कोई विलयन है जिसका आपको 100 मिलीलीटर विलयन है, ठीक है, कितना 100 मिलीलीटर का विलयन है, ठीक है, जिसमें कह रहा विलयन के 100 मिलीलीटर में घुले विलेय के ग्रामों की संख्या, मतलब 100 मिलीलीटर विलयन में कितने ग्राम विलेय घुला हुआ है, कितने ग्राम विलेय आपका घुला है, उसी की संख्या को द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कहते हैं। विलयन के 100 मिलीलीटर में घुले विलेय के ग्रामों की संख्या को विलयन का द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कहते हैं और इसे W by we percent से प्रदर्शित करते हैं। तो ये बात है द्रव्यमान आयतन प्रतिशत की। ठीक है, आसानी से समझ सकते हो, फॉर्मूला देख लो, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत का फॉर्मूला विलेय का भार ग्राम में बटा में विलयन का भार आयतन, सॉरी विलेय का भार ग्राम में बटा विलयन का आयतन मिलीलीटर में और इंटू में 100। ठीक है, तो ये होता है द्रव्यमान आयतन प्रतिशत का फॉर्मूला, विलेय का भार ग्राम में बटा विलयन का आयतन मिलीलीटर में इंटू 100, और इसे W by we percent अर्थात वेट बाई वॉल्यूम परसेंट से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, W का मतलब वेट, V का मतलब वॉल्यूम। ठीक है, तो विलयन के 100 मिलीलीटर में घुले विलेय के ग्रामों की संख्या को विलयन का द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कहते हैं। तो चलो अब आगे देखते हैं, इसे एक न्यूमेरिकल लगाते हैं तो अच्छे से समझ में आएगा। तो न्यूमेरिकल है आपका 0.5 ग्राम ग्लूकोज 100 मिलीलीटर विलयन में घोला गया, इसका द्रव्यमान आयतन प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो आपको क्वेश्चन में दिया गया है 0.5 ग्राम ग्लूकोज, ठीक है, 0.5 ग्राम ग्लूकोज, ग्लूकोज का फॉर्मूला भी याद रखो C six H twelve O six होता है। ठीक है, इतने ग्राम आपको ग्लूकोज दिया गया है और 100 मिलीलीटर का क्या है विलयन, 100 मिलीलीटर आपको क्या दिया गया है विलयन और 0.5 ग्राम ग्लूकोज। तो देखो यहाँ पे आपको विलयन का आयतन मिला है और ग्लूकोज का भार मिला है, तो आपको निकालना है द्रव्यमान आयतन प्रतिशत। तो सिंपल फार्मूला लगा दो, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत का फार्मूला क्या होता है, देखो यहाँ पे लगाते हैं द्रव्यमान आयतन प्रतिशत वेट बाई वॉल्यूम परसेंट। ठीक है, तो देखो यहाँ से द्रव्यमान आयतन प्रतिशत इक्वल टू फार्मूला भी आपको बताया था, यहाँ आप लिख लेना W by V percent, weight by volume percent भी लिख सकते हो या पूरा आपका द्रव्यमान आयतन प्रतिशत। ठीक है, तो यहाँ पे फार्मूला हो जाएगा विलेय का द्रव्यमान और बटे में क्या फॉर्मूला था, विलयन का आयतन। ठीक है, विलेय का द्रव्यमान बटे में विलयन का आयतन।
ठीक है, विलयन का आयतन और इनटू में क्या हो जाएगा 100। तो ये फॉर्मूला होगा विलेय का द्रव्यमान बटा विलयन का आयतन इंटू में 100। ठीक है, तो यहाँ से विलेय का द्रव्यमान 0.5 ग्राम और विलयन का आयतन कितना हो जाएगा 100 मिलीलीटर और इंटू में क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे आपने गड़बड़ कर दिया, देखो हमने sorry weight by volume percent होगा क्योंकि आयतन है ना, तो वेट बाई वॉल्यूम परसेंट होगा। तो यहाँ पे वेट बाई वॉल्यूम परसेंट, तो 0.5 ग्राम बटा 100 मिलीलीटर आयतन और इंटू में 100, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा 100। अब 100 से 100 कैंसिल, तो यहाँ पे वेट बाई वॉल्यूम परसेंट बच जाएगा 0.5 ग्राम पर मिलीलीटर, या आप कह सकते हो 0.5%। ठीक है, क्योंकि द्रव्यमान आयतन परसेंट निकाल लो ना, तो 0.5% आ जाएगा आपका यहाँ से। तो आसानी से द्रव्यमान आयतन प्रतिशत आप निकाल सकते हो, केवल जो मान दिए गए उसे फॉर्मूले में रख दो, विलेय का द्रव्यमान बटा विलयन का आयतन, और सारे आपको मान रख देने, वेट बाई वॉल्यूम परसेंट की वैल्यू आपकी 0.5% आ जाएगी। ठीक है, तो ये आसानी से कर सकते हो आप। देखो देखते हैं, अगर आपको मान लो किसी न्यूमेरिकल में कह दिया जाए 0.5% वेट बाई वॉल्यूम ग्लूकोज है, तो उसका मतलब क्या होगा, उसका मतलब होगा 0.5 ग्राम ग्लूकोज 100 मिलीलीटर विलयन में, 0.5 ग्राम ग्लूकोज 100 मिलीलीटर विलयन में, मतलब 0.5% का मतलब है 0.5 ग्राम ग्लूकोज 100 मिलीलीटर विलयन में। मान लो 0.5 की जगह मान लो कह दे 3%, तो उसका क्या मतलब हो जाएगा 3% का 3 ग्राम ग्लूकोज, 3 ग्राम ग्लूकोज कितने में, 100 मिलीलीटर में, 100 मिलीलीटर विलयन में, मतलब विलयन 100 मिलीलीटर होगा। कहा गया था 100 मिलीलीटर विलयन में उपस्थित विलेय के ग्रामों की संख्या को आपका क्या कहते हैं, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कहते हैं। तो वही है 3 ग्राम ग्लूकोज 100 मिलीलीटर विलयन में। तो आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो एकदम आसान टॉपिक था, न्यूमेरिकल से भी आपका आसानी से आपको पूरा समझा दिया कि द्रव्यमान आयतन प्रतिशत आपका होता क्या है। ठीक है, तो देख सकते हो ये था विलयन के 100 मिलीलीटर में घुले विलेय के ग्रामों की संख्या को विलयन का द्रव्यमान आयतन प्रतिशत कहते हैं। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। Okay, thanks for watching this video.